हर चीज की कही ना कहीं से शुरुआत होती है और आज के जमाने में आपने देखा होगा कि कहीं भी कभी भी कोई भी चीज की परचेस, प्रोडक्शन और पैकिंग करनी हो तो वहां से शुरू होती है कॉमर्स की दुनिया जैसी कि आप कोई बिजनस करते हैं या फिर आप अप या फिर खुद की income के उपर tax भरना, बहुत सारी ऐसी चीजें आप अकसर करते हैं और करते रहते हैं, तो ये सारी चीजें किसी न किसी तरीके से commerce के साथ जुड़ी हुई है, तो क्या आपको पता है कि commerce क्या होता है, क्या आप उसके बारे में जानते हैं, और अभी हमने जो भ income और mcom के education की जरूरत पड़ेगी, क्या आप जानते हैं कि mcom क्या है, अगर नहीं, तो आएए, आज हम बात करते हैं exactly mcom क्या है और उसकी पूरी जानकारी, नमश्कार दोस्तों, अब सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर, तो mcom के अगर बात करें, तो इसका मतलब होता है Masters of Commerce, ये एक post graduate degree है, ये UGC द्वारा approved दो साल का course है, जो banking financial सेवाओं और insurance के साथ साथ, accounting और business field में अपना करियर जो बनाना चाहते हैं, उनके लिए course बहुत ही helpful होता है, तो ये दो साल का पार्थे करम बिग कौम में पढ़ाए जाने वाले economy, capital, revenue, trade, taxes, आधी के कामकाज में, deep म अभ्यास होता है, practical होता है, एमकॉम एक specialized field है, इस course को वो उम्मिद्वार कर सकते हैं, वो student कर सकते हैं, जनोंने बिकॉम या बिकॉम honors की पढ़ाई की है, और CA या CS उम्मिद्वारों के लिए भी एमकॉम एक अच्छा option है, हालांकि कई CA या CS, MCO का पेचा नहीं करते हैं, क् कि CA या CS कोर्स बारवी कक्षा के बात किये चाते हैं, और अगर आप बात करें कि, एमकॉम के लिए qualification क्या होना चाहिए, क्या criteria होना चाहिए, कोर्स की duration कितने होती है, तो आईए जानते हैं उसके बारे में, अगर आप एमकॉम करना चाहते हैं, तो recognized university में से, आपको बेकॉम और बेकॉम ओनर से minimum 50% यानि की 50% नंबर्स के साथ पास किया होना चाहिए, कई सारी universities, economics, honors, BBS, BFIA, and BBE कोर्स के लिए minimum 60% score वाले student को एमकॉम के लिए प्राधान में देती है, importance देती है, और एमकॉम के लिए fee structure अलग-अलग colleges में अलग-अलग है, जो 2000 से 8000 तक हो सकती है, और अगर बात करें duration की, तो एमकॉम दो साल का कोर्स होता है, और इसमें 4 semesters आते हैं, एमकॉम कोर्स में अगर आप इन courses में आगे specialized study करना चाहते हैं, तो यहाँ पर बहुत बड़ा area cover होता है, जैसी की एमकॉम यानि की taxation, एमकॉम mathematics, एमकॉम accounting and finance, एमकॉम banking, एमकॉम banking and finance, एमकॉम marketing, एमकॉम business management, एमकॉम economics, एमकॉम accounting, एमकॉम statics, एमकॉम finance, एमकॉम finance and control, एमकॉम e-commerce और एमकॉम computer application, तो बहुत बड़ा area है, जो भी आपको ठीक लगता है, interesting लगता है, आप उसे choose कर सकते हैं, और आगे अपने study continue कर सकते हैं, अगर बात करें, एमकॉम के लिए required skill की, तो हमने एमकॉम के बारे में सब कुछ जान लिया, लेकिन कि आप जानते हैं कि आपको कौन-कौन सी skills की जरूरत पड़ेगी, तो एमकॉम करने के लिए, आपको मोटे तोर पर संख्याओं, ग्राफों और कैलकॉलेशन के बारे में skills, और नमबर फोर पर है, leadership qualities और उसके साथ-साथ, banking and finance sector का knowledge होना बहुत important है, और नमबर पांच पर, last में computer में MS office और other normal computer handling में mastery होना तो बहुत जरूरी है, कम से कम आज के टाइब में, तो कहने का मतलब यह कि हमने एमकॉम क्या है और उसके बारे में सभी information के बारे में जाना, लेकिन अब हम जानते हैं कि एमकॉम के बाद में कैसे और कौन सी job profile आपको मिल सकती है, तो एमकॉम करने के बाद आपके लिए इतनी सारी नौकरी के option है, अब सोच भी नहीं सकते, exactly, आप एमकॉम पूरा करने के बाद, BFSI यानि की banking, financial services and insurance के field में नौकरी की तलाश कर सकते हैं, एमकॉम को complete करने के बाद private, public और government sectors में जादा से जादा नौकरी के लिए apply कर सकते हैं, उसके अलावा राश्ट्रियक्त bank, railway, आईकर और अन्य ऐसे सरकारी विभाग में एमकॉम डिग्री धारकों के लिए, एक सुरक्षित और सम्रुद्ध करियर बनाने के लिए, एक अच्छा option है, एमकॉम करने के बाद, आप एक accountant और senior accountant, finance executive, cashier, chartered accountant, कोई भी private और broker, wealth manager, researcher, आपके नस्दी की school के school teacher, कोई finance company के finance manager, accounts executive, company secretary, marketing manager, entrepreneur, college में lecturer, finance consultant और कोई भी insurance company के insurance agent भी आप बन सकते हैं, तो ये बात हुई, एमकॉम के बाद आपको कौन-कौन से field में कैसी-कैसी job मिल सकती है उसके बारे में, और आई अब आगे हम जानते हैं कि एमकॉम डिग्री कैंडिडेट के कौन से बड़े recruiter है, जैसी की SBI, पंजाब National Bank, ICICI Bank, City Bank, HDFC जैसी बड़ी private and government banks और उसके साथ-साथ, Ernest & Young, KPMG, PricewaterhouseCooper, TFC & Deloitte जैसी Professional Services Company सबसे बड़ी M.com कैंडिडेट की recruiter है, अगर हम M.com करने के बाद सबसे important अगर salary की बात करें, तो M.com डिग्री मुख्य रूप से Commerce आधारित शेत्र पर केंद्रित है, प्रभंदन और अर्थ शास्त्र आधारित विश्यो, जैसे कुछ अन्य फिल्ड है, प्रतियोगिता के बाद प्रतिबाशाली उम्मिद्वारों को उच्च वेतन दिया जाता है, अगर कोई अधिक वेतन पाकेज प्राप्त करने में सक्षम होंगे, जो लोग अकाउंटेंट की रूप में शुरू करते हैं, वो लगबग 6,000 से 10,000 रुपे तक वेतन प्राप्त कर सकते हैं, और फिर ये CA या CFA जैसे उच्च योग्यता के बाद, एक लाख रुपे तक वेतन University of Pune, Bangalore University, University of Hyderabad, Symbiosis College of Arts and Commerce Pune, Loyola College Chennai, Hansraj College Delhi, St. Joseph College Bangaluru, Hindu College Delhi, Shriram College of Commerce यानि की SRCC New Delhi, Christ College Bangaluru, Nursi Monchi College of Commerce and Economics Mumbai तो ये थी सारी जानकारी M.com के बारे में, तो I'm sure कि अब आपके दिमाग में शायद कोई सवाल ना हो और फिर भी हो तो बिलकुल आप हमें बता सकते हैं, कमेंट बॉक्स में लिख करके, कि वीडियो आपको कैसा लगा, ये जानकारी आपको कैसी लगी, और आपके असपास कोई ऐसा है जिसे इस फिल्ड की जानकारी चाहिए, तो प्लीज उसके साथ ये वीडियो जरूर शेयर करें, साथ या कि किस टॉपिक पर आप वीडियो देखना चाहते हैं, वो भी हमें बताएं, और ऐसी जानकारीों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइक